हेलो एवरीवन, स्वागत है आप सभी का आपके YouTube channel Ravi study GK पे। फ्रेंड्स, आज हमारी वीडियो का टॉपिक है भारत के रामसर स्थल। फ्रेंड्स, इस वीडियो में देखिए हम आपको कवर कराएंगे भारत के जो भी 82 देखिए इस टाइम पे रामसर स्थल हैं, इन सभी रामसर स्थल के बारे में आज के इस वीडियो में हम डिटेल में जानेंगे। फ्रेंड्स, यहाँ पे आपको जो लिस्ट हम प्रोवाइड करेंगे वो जून 2024 तक बिल्कुल अपडेटेड है। सो जो अभी आपके हाल फिलहाल में ही देखिए दो अभी बिहार के ramsar sites ऐड हुई हैं और इसी तरह से जनवरी में भी 5 जो है आपकी ramsar sites ऐड हुई थी। तो इन सभी को फ्रेंड इस वीडियो में हम कवर करेंगे, तो बिल्कुल लेटेस्ट जानकारी होगी जो कि आपके एग्जाम के लिए बहुत इंपॉर्टेंट होगी। फ्रेंड्स, मैंने यहाँ पे क्वेश्चंस भी लिए हैं जो मोस्ट इंपॉर्टेंट सिलेक्टेड हैं, तो अगर आप किसी भी एग्जाम की प्रिपरेशन कर रही हैं ये वीडियो आपको काफ़ी ज़्यादा मदद करेगी। तो पहले फ्रेंड्स हम देखिए कैसे इस वीडियो में कवर करने वाले हैं। पहले हम कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स के बारे में बात करेंगे, जैसे कि ramsar sites क्या हैं और इसके जो इम्पोर्टेंट देखिए पॉइंट्स हैं, महत्वपूर्ण तथ्य हैं, उनके बारे में हम बात करेंगे। फिर मैं आपको जो है पूरी नई जो रामसर स्थल से उनके बारे में बताऊंगी। उसके बाद हम 82 रामसर स्थल को स्टेट वाइज पूरा देखिए मैं आपको यहाँ पे राज्य की तरह से पूरे स्टेट वाइज कवर कराऊंगी सभी इंपॉर्टेंट ramsar sites, और फिर हम इस पर MCQs discuss करेंगे। तो इस तरह से हम इस पूरे टॉपिक को डिस्कस करने वाले हैं, तो वीडियो में अंत तक बने रहेगा। फ्रेंड्स देखिए, अगर आप हमारा डेली current affairs का चैनल फॉलो कर रहे हैं बहुत अच्छा है, जिसपे आपको देखिए डेली के डेली मोस्ट इंपॉर्टेंट 15 प्लस क्वेश्चंस कराए जाते हैं। अप्रॉक्सीमेटली टॉप 20 क्वेश्चंस आपको यहाँ पे कराए जाते हैं डेली के। सो चैनल है हमारा current affairs बाय रवि, अगर आपने फॉलो किया है तो बहुत अच्छा है, thank you. And अभी नहीं किया है तो कोई बात नहीं, आप उसे फॉलो करें ज़रूर, जिसमें आपको एग्जाम के लिए हम current affairs की तैयारी करवाती हैं। सो फ्रेंड्स, सबसे पहले हम बात करेंगे ramsar sthal kya hai उसके बारे में हम बात करते हैं। सो रामसर स्थल में देख लीजिए हमें ध्यान रखना है वेटलैंड्स के बारे में, यानी आर्द्रभूमि। क्या है आर्द्रभूमि? तो आर्द्रभूमि एक ऐसा भूभाग होता है जहाँ के पारितंत्र का बड़ा हिस्सा स्थायी रूप से या प्रतिवर्ष किसी मौसम में जल से संतृप्त हो या फिर उसमें डूबा रहे। ऐसे क्षेत्रों में जलीय पौधों का बाहुल्य रहता है और यही जो है आर्द्रभूमि को परिभाषित करता है। सो फ्रेंड्स, आर्द्रभूमि एक ऐसे भूभाग होते हैं, याद रखिएगा उसमें या तो वो किसी मौसम में जल से संतृप्त होते हैं स्थायी रूप से या प्रतिवर्ष, या उसमें डूबे रहते हैं। अब देखिए जब उसमें जल से संतृप्त होगा वो एरिया, तो वहाँ पे जलीय पौधों यानी जो हमारे पौधे हैं उनका बाहुल्य ज़्यादा रहेगा। तो ऐसी भूभाग को, ऐसे एरिया को हम कहते हैं आर्द्रभूमि। अब बात करते हैं फ्रेंड्स ramsar sthal kya hai. तो जैव विविधता की दृष्टि से आर्द्रभूमियाँ जो है अत्यंत संवेदनशील होती हैं, क्योंकि यहाँ पे विशेष प्रकार के वनस्पति और अन्य जीव ही आर्द्रभूमि पर उगने और फलने फूलने के लिए अनुकूलित होते हैं। यह जल एवं स्थल के मध्य का संक्रमण होता है।
इनमें दलदल, नदियां, झीलें, डेल्टा, बाढ़ के मैदान, चावल के खेत, समुद्री क्षेत्र, तालाब और जलाशय, ये सभी जो हैं वो शामिल होते हैं आर्द्र भूमि में। ramsar sites जो हैं फ्रेंड्स, तो ramsar site Ramsar convention के तहत अंतर्राष्ट्रीय महत्व की एक आर्द्र भूमि है, जिसे 2 फरवरी 1971 में यूनेस्को द्वारा स्थापित एक अंतर सरकारी पर्यावरण संधि वेटलैंड्स पर कन्वेंशन के रूप में भी जाना जाता है। इसका नाम जो है ईरान के ramsar शहर के नाम पर रखा गया था। सिंपल सी भाषा में मैं आपको बता देती हूँ कि देखिए जो हमारी आर्द्रभूमि है ना, उनको संरक्षण देने के लिए एक कन्वेंशन हुआ, एक संधि हुई थी। और ये संधि कब हुई थी? 2 फरवरी 1971 को। कहाँ पे हुई थी? ईरान के ramsar शहर में हुई थी। तो इसे कहा गया है ramsar संधि, और जो जिन स्थलों के लिए ये संधि हुई थी उन स्थल को कह दिया गया है ramsar स्थल। ठीक है, तो ये है फ्रेंड्स ramsar स्थल के बारे में। अब भारत इसमें कब शामिल हुआ था, ये हमारे लिए इंपॉर्टेंट पॉइंट है। तो इंडिया इसमें शामिल हुआ था 1 फरवरी 1982 को। उद्देश्य क्या था देखिए, तो इसका उद्देश्य था आर्द्रभूमि का संरक्षण करना और प्राकृतिक संसाधनों के सतत उपयोग को बढ़ावा देना। क्लियर हो गया फ्रेंड्स यहाँ तक? चलिए अब बात करते हैं कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स के बारे में। ये पॉइंट्स काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट हैं, यहाँ से आपको क्वेश्चन डायरेक्ट आपके एग्जाम में मिल जाएगा, तो इसको ध्यान से पढ़िएगा। पहला पॉइंट है, भारत ने 1 फरवरी 1982 को ramsar convention पर हस्ताक्षर किए थे। ठीक है, तो भारत शामिल कब हुआ था? 1 फरवरी 1982 को। अभी अगर हम बात करें, अभी जून तक बिल्कुल अपडेटेड जो लिस्ट है उसके अनुसार भारत में कितनी ramsar sites हैं? 82। भारत का देखिए सबसे बड़ा ramsar स्थल कौन सा है? तो वो है पश्चिम बंगाल में सुंदरवन। ये सबसे बड़ा ramsar स्थल है। और सबसे छोटा ramsar स्थल है हिमाचल प्रदेश में रेणुका ramsar स्थल। तो रेणुका सबसे छोटा है और सुंदरवन है सबसे बड़ा। अब बात करते हैं कि भारत के कौन से राज्य में सबसे ज़्यादा ramsar sites हैं, तो तमिलनाडु में सबसे ज़्यादा हैं, 16 ramsar sites हैं। उसके बाद आता है उत्तर प्रदेश का नंबर। अच्छा फ्रेंड्स, अगर बात करें वो कौन सी साइट्स हैं जिनको सबसे पहले ramsar स्थल के रूप में मान्यता दी गई थी, तो सबसे शुरुआती ramsar स्थल जो हैं भारत के वो हैं उड़ीसा का चिल्का झील और राजस्थान का केवलादेव राष्ट्रीय उद्यान। तो ये दोनों साइट्स जो हैं ये भारत की पहली ramsar स्थल के रूप में इनको मान्यता दी गई थी। तो ये सारे पॉइंट्स फ्रेंड्स अच्छे से इनको याद रखिएगा। नेक्स्ट देख लीजिए अगले इंपॉर्टेंट पॉइंट्स है, वर्तमान में दुनिया में 2500 से भी ज़्यादा ramsar sites हैं। दुनिया की पहली ramsar site कौन सी पहचानी गई थी? तो पहली ramsar site की पहचान 1974 में की गई थी, जो क्या थी? ऑस्ट्रेलिया में कोबर्ग प्रायद्वीप। ramsar सूची का रखरखाव ramsar सम्मेलन के सचिवालय द्वारा किया जाता है, जो कि स्विट्जरलैंड के ग्लैंड में अंतर्राष्ट्रीय प्रकृति संरक्षण संघ मुख्यालय में स्थित है।
ramsar sites को लेके ही एक इम्पॉर्टेंट डे भी हमें याद रखना है, जो कि है फ्रेंड्स अंतर्राष्ट्रीय वेटलैंड्स दिवस। और ये मनाया कब जाता है? 2 फरवरी को, क्योंकि 2 फरवरी 1971 को ramsar convention पर हस्ताक्षर हुए थे, इसलिए 2 फरवरी का ही दिन चुना गया है अंतर्राष्ट्रीय वेटलैंड्स दिवस के रूप में। अब बात करेंगे भारत में दुनिया में रामसर स्थलों की तीसरी बड़ी संख्या के बारे में। तो फ्रेंड्स यहाँ पे देखिए कि भारत और चीन दोनों देशों के जो है संयुक्त रूप से दुनिया में रामसर स्थलों की तीसरी सबसे बड़ी संख्या पाई जाती है। दोनों देशों के अगर मिला लें हम, भारत और चीन के, तो दोनों देशों में जो है तो सबसे ज़्यादा जो रामसर स्थल है उसमें दोनों देशों का मिला के तीसरे नंबर पे आते हैं ये। और भारत में कितनी आर्द्रभूमि है इस टाइम पे? 82। अच्छा फ्रेंड्स, अगर बात करें दुनिया में रामसर स्थलों के देशों की सूची के मामले में सबसे आगे कौन सा देश है, तो सबसे आगे यूनाइटेड किंगडम है, जहाँ पे है 175 रामसर स्थल, जबकि मैक्सिको दूसरे स्थान पे है और वहाँ पे 144 रामसर स्थल हैं। पिछले 10 वर्षों में भारतीय रामसर स्थलों की संख्या जो है 26 से बढ़कर कितनी हो गई है? 82 हो गई है। अब फ्रेंड्स रामसर समझौता क्या है इसके बारे में बात करते हैं। तो रामसर जो है फ्रेंड्स एक ईरान का शहर है, जहाँ पे देखिए 2 फरवरी 1971 को आर्द्र भूमि के संरक्षण और उनके स्थायी उपयोग के लिए एक अंतर्राष्ट्रीय संधि पर हस्ताक्षर किए गए थे और इसी समझौते को क्या कहा गया? रामसर समझौता इसे कहा गया है। इसका उद्देश्य था इस समझौते का कि पूरी दुनिया में जो इम्पोर्टेंट वेटलैंड्स देखिए उनकी सुरक्षा करना। यह सम्मेलन 21 दिसंबर 1975 में कार्रवाई में आया था। अब फ्रेंड्स यहाँ हम बात करेंगे जो 2024 में 7 नए रामसर स्थल भारत में शामिल हुए हैं उनके बारे में हम देखेंगे, क्योंकि ये सभी के सभी हमें याद रखने हैं, बहुत ही इंपॉर्टेंट है, आपके current affairs से रिलेट करते हैं। तो देखिए जून 2024 में 2 रामसर स्थल शामिल हुए थे, दोनों के दोनों जो हैं फ्रेंड्स बिहार में हैं। ठीक है, ये याद रखेंगे कौन से राज्य में है ये, बिहार में। सो पहला है नागी पक्षी अभ्यारण्य, ये 81वां रामसर स्थल बना। दूसरा है नकटी पक्षी अभ्यारण्य, ये बना है 82वां रामसर स्थल। इससे पहले देखिए जनवरी 2024 में 5 रामसर स्थल जो है शामिल किए गए थे। 5 रामसर स्थलों में से 3 देखेंगे आपको कर्नाटक में है और 2 है तमिलनाडु राज्य में। तो कर्नाटक में है देखिए अंक समुद्र पक्षी संरक्षण रिजर्व, इसके अलावा है अघनाशिनी मुहाना, मगदी केरे संरक्षण रिजर्व और तमिलनाडु में देखिए कौन से हैं, कराईवेट्टी पक्षी अभ्यारण्य और लॉन्गवुड शोला रिजर्व वन। तो ये दोनों फ्रेंड्स कहाँ पे हैं, तमिलनाडु में। तो ये शामिल हुए थे आपके फरवरी 2024 में। ठीक है, तो जून वाले भी याद रखिएगा फ्रेंड्स, ये इंपॉर्टेंट है, और फरवरी वाले भी आप लोग ज़रूर याद रखिएगा।
अब फ्रेंड्स यहाँ पे मैंने आपको सारे इंपॉर्टेंट पॉइंट्स भी डिस्कस कर लिए हैं। अब बात करते हैं जो भारत के सभी 82 ramsar स्थल हैं उनके बारे में चलिए डिस्कस करते हैं। तो अब मैं आपको स्टेट वाइज देखिए यहाँ पे सारे कवर कराने वाली हूँ। साइट में आप लोकेशन भी देखते रहिएगा स्टेट की, तो ताकि हमें और भी अच्छे से चीज़ें क्लियर होती रहें। बिहार से चलिए शुरुआत करते हैं। यहाँ देख सकते हैं बिहार की लोकेशन। बिहार राज्य में 3 ramsar स्थल हैं। देखिए कौन कौन से हैं। काबरताल झील, ये 2020 में इसको जो है डिक्लेयर किया था। यहाँ पे आपको ईयर भी दिख जाएंगे सभी के। नाकी पक्षी अभ्यारण्य और नकटी पक्षी अभ्यारण्य, ये दोनों बिल्कुल लेटेस्ट हैं, इनको अच्छे से फ्रेंड्स ज़रूर याद रखिए। तो ये तीनों ramsar स्थल कहाँ पे हैं? बिहार राज्य में। इसके बाद बात करते हैं उड़ीसा की। तो उड़ीसा में 6 ramsar स्थल हैं फ्रेंड्स। कौन कौन से हैं? देखिए चिल्का झील, चिल्का झील स्पेशली याद रखिएगा क्योंकि ये भारत की पहली ramsar site थी, इसलिए ये इंपॉर्टेंट है और इसका ईयर भी हमें याद रखना है 1981। उसके अलावा देखिए और कौन कौन से हैं? भीतरकनिका मैंग्रोव, सतकोशिया गॉर्ज, टम्पारा झील, हीराकुंड रिजर्व और अनसुपा झील। तो फ्रेंड्स ये सभी कहाँ पे हैं? उड़ीसा राज्य में हैं। इसके बाद फ्रेंड्स बात करते हैं पंजाब राज्य की। तो पंजाब में 6 ramsar स्थल हैं, जिनमें से हैं हरीके झील, कंजली झील, रोपड़ आर्द्रभूमि, केशोपुर मियानी कम्युनिटी रिजर्व, नांगल पक्षी वन्यजीव अभ्यारण्य और व्यास संरक्षण रिजर्व। तो ये 6 फ्रेंड्स जो ramsar स्थल है कहाँ पे है? पंजाब राज्य में। इसके बाद बात करते हैं जम्मू कश्मीर। तो जम्मू कश्मीर यूनियन टेरिटरी यानी जम्मू कश्मीर केंद्र शासित प्रदेश में 5 ramsar स्थल हैं। कौन कौन से हैं? बुलर झील, होकेरा आर्द्रभूमि, सुरनसर और मानसर झील, हाईगम वेटलैंड्स कंजर्वेशन रिजर्व और शालबुक वेटलैंड कंजर्वेशन रिजर्व। तो फ्रेंड्स ये पांचों की पांचों साइट्स कहाँ पे हैं? जम्मू कश्मीर में। इसके बाद फ्रेंड्स हिमाचल प्रदेश की बात करते हैं। तो आप देख सकते हैं यहाँ पे लोकेटेड है हिमाचल प्रदेश राज्य और यहाँ पे 3 ramsar sites हैं, जिनमें है पोंग बांध झील, चंदेरटल आर्द्रभूमि और रेणुका आर्द्रभूमि। तो ये तीनों कहाँ पे हैं? हिमाचल प्रदेश में। नेक्स्ट राज्य है फ्रेंड्स हमारा केरल। केरल राज्य में भी 3 देखिए ramsar स्थल हैं, जो कि हैं अष्टमुडी झील, सस्थमकोटा झील, वेम्बनाड कोल आर्द्रभूमि क्षेत्र। तो ये तीनों साइट्स कहाँ पे हैं फ्रेंड्स? केरल राज्य में। नेक्स्ट बात करते हैं लद्दाख। तो फ्रेंड्स जो लद्दाख केंद्र शासित प्रदेश है यहाँ पे 2 ramsar स्थल हैं देखिए, जिनमें से है सोमोररी झील और सोकर आर्द्रभूमि क्षेत्र। तो फ्रेंड्स ये दोनों कहाँ पे हैं? लद्दाख एरिया में।
नेक्स्ट स्टेट आती है फ्रेंड्स मध्य प्रदेश, और कितनी है यहाँ पे रामसर स्थल? तो मध्य प्रदेश में कुल 4 रामसर स्थल हैं, जिनमें कौन कौन से हैं देखिए, भोज आर्द्रभूमि, साख्य सागर, शिरपुर आर्द्रभूमि और यशवंत सागर। तो ये चारों के चारों कहाँ पे हैं? मध्य प्रदेश में। इसके बाद फ्रेंड्स तमिलनाडु राज्य की बात करते हैं, और स्टार्टिंग में मैंने आपको इंपॉर्टेंट पॉइंट्स में बताया था कि तमिलनाडु राज्य में जो है सबसे ज़्यादा ramsar sites हैं भारत में। यहाँ पे 16 देखिए ramsar sites हैं, जिनमें कौन कौन सी हैं? कराईवेट्टी पक्षी अभ्यारण्य, लॉन्गवुड शोला रिजर्व वन, ये दोनों मोस्ट इंपॉर्टेंट है क्योंकि ये लेटेस्ट हैं। इसके अलावा कौन कौन सी हैं? करीकिली पक्षी अभ्यारण्य, Pallikaranai marsh reserve forest, Pichavaram mangrove, Koonthankulam पक्षी अभ्यारण्य, मन्नार की खाड़ी समुद्री बायोस्फीयर रिजर्व, इसके अलावा है उदय मार्तदपुरम पक्षी अभ्यारण्य। नेक्स्ट देख लीजिए फ्रेंड्स वेदांतगल पक्षी अभ्यारण्य, वेलोड पक्षी अभ्यारण्य, वेम्बनूर वेटलैंड कॉम्प्लेक्स, चित्रांगुडी पक्षी अभ्यारण्य, सुचिंद्रम थेरूर वेटलैंड कॉम्प्लेक्स, वडुबुर पक्षी अभ्यारण्य, कांजीरकुलम पक्षी अभ्यारण्य और पॉइंट कैलीमरे वन्यजीव और पक्षी अभ्यारण्य। तो कुल मिलाकर यहाँ पर कितने हैं? 16 यहाँ पे रामसर स्थल हैं। नेक्स्ट स्टेट है फ्रेंड्स हमारी मिजोरम। तो देख लीजिए यहाँ पे मिजोरम ये राज्य है और यहाँ पे एक ही ramsar sites हैं जो कि है पाला आर्द्रभूमि। नेक्स्ट स्टेट है फ्रेंड्स कर्नाटक स्टेट। तो कर्नाटक राज्य में 4 हैं देखिए हमारे रामसर स्थल, जिनमें से 3 तो 2024 में ही ऐड हुए हैं। ये तीनों हमें याद रखनी है। कौन कौन से हैं देखिए, अंक समुद्र पक्षी अभ्यारण्य, पक्षी संरक्षण रिजर्व, अघनाशिनी मुहाना, मगदी केरे संरक्षण रिजर्व और एक और है रंगनाथितु VS। तो ये चारों कहाँ पे हैं? कर्नाटक राज्य में। इसके बाद है फ्रेंड्स राजस्थान में 2 देखिए ramsar sites हैं जो कि हैं केवलादेव राष्ट्रीय उद्यान, ये 1981 में डिक्लेयर हुई थी और ये भी भारत की पहली रामसर स्थल है। पहली रामसर स्थल में आपको चिल्का झील भी याद रखनी है, उड़ीसा में है। तो ये दोनों जो स्थल हैं ये भारत के पहले रामसर स्थल बने। उसके बाद राजस्थान में दूसरी है सांभर झील। नेक्स्ट स्टेट मणिपुर है और यहाँ पे है लोकटक झील। लोकटक झील से एक इम्पॉर्टेंट पॉइंट याद रखेंगे फ्रेंड्स, इस झील पर जो है विश्व का एकमात्र तैरता हुआ राष्ट्रीय उद्यान है जो कि कौन सा है, इसका नाम है केबुल लामजाओ राष्ट्रीय उद्यान। तो ये फ्रेंड्स एकमात्र जो है विश्व का तैरता राष्ट्रीय उद्यान है जो कि लोकटक झील पर है।
अगला क्वेश्चन, अगली स्टेट देख लीजिए है उत्तर प्रदेश। उत्तर प्रदेश में फ्रेंड्स 10 रामसर स्थल हैं। कौन कौन से हैं देखिए, ऊपरी गंगा नदी, नवाबगंज पक्षी अभ्यारण्य, सांडी पक्षी अभ्यारण्य, समसपुर पक्षी अभ्यारण्य, समन पक्षी अभ्यारण्य, पार्वती अर्गा पक्षी अभ्यारण्य, सरसई नावर झील, सुर सरोवर झील, हैदरपुर वेटलैंड और भकीरा वन्यजीव अभ्यारण्य। तो ये 10 जो रामसर स्थल है कहाँ पे हैं? उत्तर प्रदेश में। उत्तर प्रदेश के बाद बात करते हैं पश्चिम बंगाल की। यहाँ पर 2 रामसर स्थल हैं, पूर्व कोलकाता आर्द्रभूमि और सेकंड है सुंदरवन डेल्टा क्षेत्र। सुंदरवन डेल्टा क्षेत्र जो है भारत का सबसे बड़ा रामसर स्थल है। नेक्स्ट फ्रेंड्स आंध्र प्रदेश, यहाँ पे एक रामसर स्थल है जो कि है कोलेरू झील। अगला राज्य है गुजरात। फ्रेंड्स गुजरात में 4 देखिए रामसर स्थल हैं, जिनमें से है नल सरोवर पक्षी अभ्यारण्य, वदवाना आर्द्रभूमि क्षेत्र, थोल झील वन्यजीव अभ्यारण्य, खिजड़िया वन्यजीव अभ्यारण्य। तो ये फ्रेंड्स चारों रामसर स्थल कहाँ पे हैं? गुजरात राज्य में। अगला क्वेश्चन, तो अगली स्टेट है फ्रेंड्स हरियाणा। हरियाणा स्टेट में 2 रामसर स्थल हैं, सुल्तानपुर राष्ट्रीय उद्यान और भिंडावास वन्यजीव अभ्यारण्य। नेक्स्ट राज्य है फ्रेंड्स असम, और असम में एक ही रामसर स्थल है जो है दीपोर बील। दीपोर बील को कब देखिए रामसर स्थल के रूप में जो है इसको डिक्लेयर किया था? 2002 में। अगला राज्य है महाराष्ट्र। यहाँ पे 3 रामसर स्थल हैं, नंदूर मध्यमेश्वर, लोनार झील और Thane creek. Next friends Goa राज्य जो है, गोवा राज्य फ्रेंड्स एरिया वाइज भारत का सबसे छोटा राज्य है, जहाँ पे एक ही रामसर स्थल है जो कि है नंदा झील। इसके बाद बात करते हैं त्रिपुरा राज्य की, और त्रिपुरा राज्य जो है फ्रेंड्स यहाँ पे भी एक ही रामसर स्थल है जो कि है रुद्रसागर झील। आते हैं फ्रेंड्स उत्तराखंड राज्य पे। तो उत्तराखंड राज्य में भी देखिए फ्रेंड्स एक ही जो है रामसर स्थल है और वो है Asan conservation reserve. Asan conservation reserve को शामिल किया गया था 2020 में। सो फ्रेंड्स यहाँ पे देखिए हमने स्टेट वाइज जो है 82 जो रामसर स्थल हैं सभी को कवर कर लिया है। तो ये तो हमारे हो गए सारे इंपॉर्टेंट फैक्ट्स और पूरी लिस्ट। अब कैसे कैसे क्वेश्चंस आ सकते हैं, चलिए एक बार उनको हम लोग यहाँ पर रिवाइज कर लेते हैं। पहला क्वेश्चन है, जून 2024 तक भारत में कुल कितने रामसर स्थल हैं? तो यहाँ पे जून तक की बात करें तो भारत में है 82 रामसर स्थल। अगला क्वेश्चन, विश्व का पहला रामसर स्थल 1974 में किसे घोषित किया गया था? तो दुनिया का पहला रामसर स्थल था ऑस्ट्रेलिया का कोबोर प्रायद्वीप, और इसे कब घोषित किया था? 1974 में।
अगला क्वेश्चन है, सबसे ज़्यादा ramsar स्थल किस देश में है? तो यूनाइटेड किंगडम में फ्रेंड्स सबसे ज़्यादा ramsar स्थल है, यहाँ पे हैं 175 ramsar स्थल। फिर दूसरे नंबर पे है मैक्सिको, यहाँ पे 142 ramsar स्थल हैं। और तीसरे पे फिर आता है भारत देश। अगला क्वेश्चन है, विश्व आर्द्रभूमि दिवस कब मनाया जाता है? वर्ल्ड वेटलैंड्स डे की बात करें तो 2 फरवरी को जो है ये दिन मनाया जाता है। पहली बार जो है ये दिवस वर्ष 1997 में मनाया गया था और इसकी थीम याद रखिएगा 2024 की थीम रही है आर्द्रभूमि और मानव कल्याण, यानी wetlands and human wellbeing. Next question, Bharat जो है ramsar convention का हिस्सा कब बना था? तो इंडिया ने जो है ramsar convention को साइन कब किया था देखिए, या भारत जो है इसका हिस्सा कब बना था? 1 फरवरी 1982 को। नेक्स्ट क्वेश्चन, ramsar convention एक अंतर सरकारी संधि है जो किसके संरक्षण के लिए रूपरेखा प्रदान करती है? तो ramsar convention जो साइन हुआ था ना, ये जलमय भूमि, या अगर यहाँ पे आर्द्रभूमि लिखा होता तब भी आपका आंसर सही था। तो जल में जो भूमि है उसके संरक्षण के लिए ही ये संधि हुई थी, ramsar convention. नेक्स्ट क्वेश्चन है, आर्द्रभूमि संरक्षण हेतु प्रथम सम्मेलन कहाँ हुआ था? पहला जो सम्मेलन है ये हुआ था 1971 में ईरान के ramsar शहर में, इसलिए इस संधि को या इस कन्वेंशन को नाम दिया था ramsar convention. अगला क्वेश्चन देखिए, ramsar convention ने काम करना कब शुरू किया था? तो ramsar convention ने कार्य करना शुरू कर दिया था 21 दिसंबर 1975 को। नेक्स्ट क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन है फ्रेंड्स, ramsar शहर किस देश में स्थित है? तो जहाँ पे जिस जगह के नाम पे ही पड़ा ramsar, जो ramsar sites है या ramsar convention है, तो ये जो जगह है ramsar, ये शहर है फ्रेंड्स कहाँ पे? ईरान देश में। नेक्स्ट है, विश्व के सबसे बड़े ramsar स्थल कौन से हैं? तो यहाँ पे देखिए विश्व की बात हो रही है, क्वेश्चन अच्छे से पढ़ेगा फ्रेंड्स। विश्व के सबसे बड़े ramsar स्थल हैं ब्राज़ील के रियो निग्रो, कांगो लोकतांत्रिक गणराज्य के गिरी तुम्बा मैन बॉम्बे और कनाडा की क्वीन मॉड गल्फ। तो फ्रेंड्स यहाँ पे ये तीनों ही जो है विश्व के सबसे बड़े ramsar स्थल हैं, इसलिए हमारा आंसर यहाँ पे होगा उपयुक्त सभी। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, भारत का पहला ramsar स्थल 1981 में किसे घोषित किया गया था? तो भारत के दो देखिए साइट जो है वो सबसे पहली ramsar स्थल है, जिसमें है उड़ीसा की चिल्का झील और राजस्थान का केवलादेव नेशनल पार्क। और ये दोनों ramsar स्थल जो है इन्हें घोषित कब किया गया था? 1981 में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत में सबसे बड़ा ramsar स्थल कौन सा है? आंसर है पश्चिम बंगाल में सुंदरवन वेटलैंड।
इसके बाद पूछा गया कि भारत में सबसे छोटा रामसर स्थल कौन सा है? तो फ्रेंड्स छोटे की बात करें तो वो है हिमाचल प्रदेश का रेणुका वेटलैंड। तो ये इंपॉर्टेंट पॉइंट्स में से ही देखिए मैंने आपको यहाँ पे क्वेश्चन कराए हैं ताकि आप समझ सकें कि एग्जाम में कैसे क्वेश्चन यहाँ से पुट ऑन हो सकता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, भारत में वर्तमान में सर्वाधिक ज़्यादा रामसर स्थल किस राज्य में है? तो भारत के कौन से स्टेट में सबसे ज़्यादा रामसर स्थल हैं? आंसर है फ्रेंड्स तमिलनाडु राज्य में। तो तमिलनाडु में सबसे ज़्यादा रामसर स्थल हैं 11, उसके बाद है उत्तर प्रदेश। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भोज आर्द्रभूमि जिसे भोजताल के नाम से भी जाना जाता है, यह भारत के किस राज्य में स्थित है? तो भोजताल जो है फ्रेंड्स ये भारत के मध्य प्रदेश राज्य में स्थित है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, रामसर स्थल जो कि है चिल्का झील किस राज्य में स्थित है? चिल्का झील जो है फ्रेंड्स ये स्थित है भारत के कौन से राज्य में? सही आंसर है उड़ीसा राज्य में। तो ऐसे आपको फ्रेंड्स जो जितने भी 82 रामसर स्थल हैं उनके यहाँ पे नाम लिख देंगे और आप लोगों से पूछ लिया जाएगा कि ये किस राज्य में स्थित है, तो आप इसको इस तरह से याद रखें। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ramsar sthal kya hai? तो रामसर स्थल की फ्रेंड्स बात करते हैं, क्या है? अंतर्राष्ट्रीय महत्व की आर्द्रभूमि। नेक्स्ट क्वेश्चन, ईरानी शहर रामसर में आर्द्रभूमि पर कन्वेंशन को अपनाने की तारीख क्या है? तो आर्द्रभूमि पर जो कन्वेंशन हुआ था इसे अपनाया गया था 2 फरवरी 1971 को। नेक्स्ट है, सोकर आर्द्रभूमि को दिसंबर 2020 में ramsar sites में शामिल किया गया। ये भारत के किस राज्य या केंद्र शासित प्रदेश में स्थित है? तो जो सोकार आर्द्रभूमि है फ्रेंड्स ये है भारत के लद्दाख केंद्र शासित प्रदेश में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पोंग बांध झील भारत के एक रामसर स्थल है और ये किस राज्य में स्थित है? तो पोंग बांध झील जो है ये फ्रेंड्स भारत के हिमाचल प्रदेश में स्थित है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ramsar convention निम्नलिखित में से किससे संबंधित है? तो ramsar convention का संबंध किससे है? आर्द्रभूमि से। नेक्स्ट क्वेश्चन है, विश्व का सबसे ऊंचा रामसर स्थल कौन सा है? सो अभी तक का फ्रेंड्स वर्ल्ड का सबसे जो हाईएस्ट सबसे ऊंचा रामसर स्थल है वो कौन सा है? सो मोररी। और सो मोररी झील कहाँ पे है? लद्दाख केंद्र शासित प्रदेश में। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित में से किस वर्ष में भारत में क्षेत्रीय कार्यों और अंतर्राष्ट्रीय सहयोग के माध्यम से सभी आर्द्रभूमि के संरक्षण और बुद्धिमान उपयोग को बढ़ावा देने के लिए ramsar convention या रामसर सम्मेलन लागू हुआ? तो यहाँ सिंपल पूछा गया कि किस वर्ष में रामसर सम्मेलन लागू हुआ था, तो वर्ष कौन सा है? 1982 में। तो आपको सिंपल याद रखना है कि 1982 में फ्रेंड्स रामसर सम्मेलन जो है वो लागू हुआ था।
तो फ्रेंड्स, ये हमारे थे सारे इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस। तो हमने इंपॉर्टेंट पॉइंट्स के साथ साथ इंपॉर्टेंट MCQs को भी यहाँ पे डिस्कस कर लिया है। अब आप लोगों से हम यहाँ पे टेस्ट को पूछने वाले हैं, जिनका आंसर आप प्लीज़ हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं। पहला क्वेश्चन है कि जून 2024 तक अभी तक भारत में कुल कितने रामसर स्थल हैं? और सेकंड क्वेश्चन है, सबसे ज़्यादा रामसर स्थल किस देश में हैं? तो इन दोनों क्वेश्चन के आंसर फ्रेंड्स आप हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं। फ्रेंड्स देखिए, अगर आप हमारी कोई भी ई बुक परचेज़ करना चाहते हैं अपने एग्ज़ाम के लिए तो सब्जेक्ट वाइज ई बुक्स भी अवेलेबल है। current affairs की सभी मोस्ट इंपॉर्टेंट ई बुक्स भी हमारी वेबसाइट पर अवेलेबल हैं। वेबसाइट का नाम है www.books.pdf.com, ravibooks.pdf.com, और ये जो वेबसाइट है इसे आप गूगल पर सर्च करके ओपन कर सकती हैं। तो आप लोग एक बार ज़रूर विजिट करें हमारी वेबसाइट को। सो फ्रेंड्स देखिए, आज का हमारा जो रामसर स्थल का ये इंपॉर्टेंट टॉपिक है ये यहाँ पे कंप्लीट हो गया। फ्रेंड्स ये टॉपिक ना काफ़ी इंपॉर्टेंट इसलिए भी होता है क्योंकि एक आध क्वेश्चन यहाँ से आपको एग्जाम में पूछ लेते हैं, कई बार डायरेक्ट पूछ लेते हैं, कई बार थोड़ा सा घुमा के पूछ लेते हैं। तो आपको लिस्ट और जो इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं उन सभी को याद रखना है। तो अगर आप याद कर रख लेंगे सभी इंपॉर्टेंट पॉइंट्स को तो आपको कोई भी प्रॉब्लम नहीं होगी इस टॉपिक में। सो यहाँ पे इस वीडियो को एंड करते हैं। Thank you so much for watching this video.